आखे बंद किये बैठा था आखों से देखते देखते मनुश आखे बंद करके देखना ही गुलता जा रहा है जो आखों से दिखता है वो उसके समकच कुछ भी नहीं है जो आखे बंद करके दिख आता है आख का छोटा सा पर्दा तो दुनियाओं को अलग करता है और जोड़ता है मैं आख बंद की ये बैठा था कि एक व्यक्ति आए और पूछने लगे कि मैं क्या कर रहा था और जब मैंने कहा कि कुछ देख रहा था तो वे हैरान हो गए शायद उन्होंने सोचा होगा की आखे बंद करके देखना भी क्या देखना कहा जा सकता है आख खोलता हूँ तो सीमा में आ जाता हूँ आख बंद करता हूँ तो असीम के द्वार खुल जाते हैं इस और द्रिश दित्ते हैं उस और द्रिश्टा दिखाई देता है एक फकीर इस्त्रिथी राबिया एक सुन्दर प्रबात में किसी ने उससे कहा था राबिया भीतर जोपड़े में क्या कर रही हो यहां आओ बाहर देखो प्रबू ने कैसा मनोरम प्रबात को जन्म दिया है उसके ही बनाने वाले को देख रही हूँ मित्र तुमी भीतर आजाओ और जो यहां है उस सुन्दर के आगे बाहर के किसी सुन्दर का कोई अर्थ नहीं है पर कितने है जो आख बंद करके भी बाहर ही नहीं बने रहेंगे अकेले आख बंद करने से ही आख बंद नहीं होती आख बंद है पर चितर बाहर के ही बन जाते हैं पलक बंद है पर द्रिश बाहर के ही उतरे जा रहे हैं यह आख का बंद होना नहीं है आख के बंद होने का अर्थ है शूनता सपनों से विचारों से मुक्ती विचार और द्रिश के विलीन होने से आख बंद होती है और फिर जो प्रकट होता है वह शास्वत चैतन है वही सत्थ है वही चित वही आनंद है इन आखों का सब खेल है आख बदनी और सब बदल जाता है